बीजेपी और जेस्टिसी के प्रदेश अध्यक्ष अमिज्योगी के हमलोपन मुख्यमंद्री वुपिश बंगेल ने डबल काउंटर अटैक किया है एक तरफ उन्होंने बीजेपी के संकल पत्र पर पूर मुख्यमंद्री डॉक्टर रमन सिंग को खेरा है तो दूसरी तरफ वंमिज्योगी के बयान पर तल्ख टिकपणी की है मलात्पत जोरे पर रवाना होने से पहले बुपिश बंगेल ने बीजेपी के संकल पत्र में सिस्टम में शेहरी नक्सली घुसने के आरूपो परका है कि यदि वो आज है तो रमन सिंग कोन के नाम सारवजनिक करना चाहिए और प्रमारत करना चाहिए उन्हों रमन सिंग से पूछा कि जब शेहरी नक्सली सिस्टम में खुसा तो 15 साल तक क्या कर रहे थे यदि उन्हें मालूम था तो क्या कारवाई की आज मारती जन्ता पार्टी के लोग करते हैं सहरी नक्सली जो सहरी नक्सली उसका चेनल को तोड़ा था लिके 24 यह थे उनकी सहादत भी तेकि उसे जांच नहीं करा आपा थे और 29 जवान हमारे सहीद हुए और आपने आईजियक उसमें गिलेंटे आवाड दिया करे लिके 24 की मौत का इनाम उनकु दिया लिया यह थे कारशारी बहुती है कांगरे की कारशारी नियुए बया में जोगी केसी है